तो Gareeb Scientist में आप सबका स्वागत है। आज थोड़ी बैड न्यूज़ लेके आया हूँ मैं। ऑफिशियली तो ये अब तक बाहर नहीं आया है, पर तेलुगु मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से ISRO ने अपने SSLV के फ़र्स्ट स्टेज का स्टैटिक फायर किया और एक एनोमली है मतलब कुछ तो फेलियर हुआ। तो आज ही उसके बारे में डिस्कस करेंगे क्या पॉइंटर्स है हमारे पास कि क्या फेल हो सकता है करके। अगर आपको नहीं पता, SSLV यानी small satellite launch vehicle ISRO का नया रॉकेट है जो डेवलपमेंट में है, वो अगले महीने ही लॉन्च होने वाला था और ये एक छोटा रॉकेट है, इसके ऊपर मैंने पूरा वीडियो बना दिया है उसको इंटरनेशनल रॉकेट से कंपेयर करते हुए और PSLV से भी कंपेयर करते हुए। इंटरेस्टिंग है, जब भी एक नया रॉकेट इंजन बनता है या एक नया सॉलिड रॉकेट मोटर बनता है इस केस में, तो उसका पहले स्टैटिक फायर होता है। अब अगर लिक्विड इंजन रहा तो उसे आप बार बार स्टैटिक फायर कर सकते हो, पर सॉलिड रॉकेट मोटर्स वैसे नहीं है, क्योंकि बस वो फ्यूल ही होते हैं, एक बार जल गए खत्म हो गए। तो अगर आप नया सॉलिड रॉकेट मोटर इंट्रोड्यूस करने वाले हो तो उसको पहले स्टैटिक फायर हमेशा करते हैं, स्टैटिक सॉलिड मोटर ही नहीं कोई भी। फिर उससे आप डेटा कलेक्ट करते हो और श्योर करते हो कि जो थ्रस्ट आउटपुट और बाकी सब परफॉर्मेंस कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो आपके एक्सपेक्टेड से मैच करते हैं, और फिर आगे जब भी आप सिमिलर मोटर बनाओगे सेम प्रोसेस से बनाओगे ताकि कंसिस्टेंसी हो परफॉर्मेंस में। तो ISRO ही नहीं, हर एजेंसी अपने कोई भी नए इंजन का या मोटर का स्टैटिक फायर करती है। आप देख सकते हो, मैं आपको S200 का यानी जो G S L V mark three की जो साइड के रॉकेट मोटर्स है, जो दुनिया के third largest solid rocket motor है, उसका स्टैटिक फायर दिखा रहा हूँ। तो ऐसे होता है। और अभी reports, एक ही रिपोर्ट है और किसी मेन स्ट्रीम मीडिया ने कंपेयर नहीं किया है कि ISRO ने अपने SSLV का एस एस वन स्टेज यानी SSLV stage 1 जो S one thirty nine motor है उसका सॉलिड रॉकेट टेस्ट किया। अभी आप देख सकते हो आपके स्क्रीन के ऊपर ये यू स्लैश यानी ओसिन जो ISRO subreddit के मॉड है, उन्होंने सेंटिनल टू से जो एक यूरोपियन सैटेलाइट है उसके डेली इमेजेस से ये जिफ कंपाइल किया। अब आप देख सकते हो ये कंफर्मेशन तो है हमारे पास कि स्टैटिक फायर तो डेफिनेटली हुआ है। अब ग्राउंड मूवमेंट वगैरह वो सब डस्ट या जो रबल मूवमेंट है वो आप देख के पता लग सकता है कि स्टैटिक फायर तो डेफिनेटली हुआ है। ये ISRO का सिक्स ईयर टेस्ट स्टैंड है, यहीं पे अपने एस टू हंड्रेड मोटर्स का भी स्टैटिक फायर हुआ था जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो दिखाया था। अभी आता है क्वेश्चन कि क्यों हुआ, क्योंकि देखो जो सॉलिड रॉकेट मोटर्स है ISRO के काफी वेल प्रूवन है और ये एक established kind of solid rocket motor है, राइट। ऐसे कुछ आउट ऑफ द ब्लू नया नहीं कर रही है SSLV के साथ, पर एक चेंज जरूर है। अगर हम उस रिपोर्ट के पास वापस जाए तो वो मेंशन करते कि नोजल में कुछ इशू हुआ। अभी SSLV में ट्रेडिशनल रॉकेटरी से यानी ट्रेडिशनल से एक फर्क जरूर है। SSLV अपने एस वन थर्टी नाइन मोटर के ऊपर इलेक्ट्रोमैकेनिकल एक्टिवेशन का इस्तेमाल करता है। अभी देखो नोजल जो है वो मूव कर सकता है, इसे थ्रस्ट वेक्टर कंट्रोल कहते हैं। वो मूव कैसे करेंगे नोजल? ISRO का जो एस टू हंड्रेड मोटर है जो G S L V mark three के ऊपर जाता है, यानी बाहुबली जिसे लोग कहते हैं व्हाटएवर, उसमें हाइड्रोलिक्स इस्तेमाल होते हैं। हाइड्रोलिक्स इस्तेमाल इसलिए किए थे क्योंकि इतना पावरफुल चाहिए था मूवमेंट फोर्स उस नोजल के ऊपर कि इलेक्ट्रिक कोई इलेक्ट्रिक मोटर था नहीं उस केपेबल कि उतने नोजल को मूव कर सके, या शायद वो रिस्क कम करना चाहते थे वैसे कुछ। पर ISRO S one thirty nine यानी जो मोटर है SSLV के ऊपर, उसके साथ इलेक्ट्रोमैकेनिकल सिस्टम के साथ गया। ऐसा नहीं है कि ISRO ने इलेक्ट्रोमैकेनिकल सिस्टम कभी किया नहीं। विकास इंजन के ऊपर इलेक्ट्रोमैकेनिकल सिस्टम है। पी एस थ्री यानी जो थर्ड स्टेज है पी एस एल वी का और सेकेंड स्टेज SSLV का सेम है, उसके ऊपर भी इलेक्ट्रोमैकेनिकल एक्टिवेशन है। तो ऐसा नहीं है कि ISRO ने कभी किया नहीं, ISRO काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है सिस्टम के साथ। तो शायद उस चीज़ में उन्होंने कुछ देखा हो या कुछ फेलियर पॉइंट आया हो, बट हम होप ही कर सकते हैं कि ISRO क्लीन आए और हमें बता दे कि क्या हुआ एग्जैक्टली। नेशनल मीडिया भी ये न्यूज़ नहीं पिक कर रही है, कोई बात ही नहीं कर रहे हैं उसके बारे में। तो आई होप कि ISRO ऑफिशियली बताए, देखते हैं क्या होता है। एनीवेज अपडेटेड रखूंगा मैं। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत। सब्सक्राइब करो।